ओम नमः सिद्धेभ्यः। जय बोलिए त्रिकालवर्ती त्रैलोक पूज्य विश्वाराध्य पंच परमेष्ठी भगवान की, अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठी भगवान की, वर्तमान जिन शासन नायक श्री वर्धमान महावीर भगवान की, परम पूज्य चारित्र चक्रवर्ती आचार्य श्री शांति सागर जी मुनि महाराज की, परम पूज्य भारत गौरव आचार्य श्री देशभूषण जी मुनि महाराज की, परम पूज्य सिद्धांत चक्रवर्ती श्वेत विश्वाचार्य गुरुदेव श्री विद्यानंद जी मुनि महाराज की, विश्व कल्याणकारक अहिंसा प्रधान श्रीमद विश्व धर्म की। धर्म स्नेही सत श्रद्धालु यहाँ पर उपस्थित आप सभी भव्य वर पुंडरीक पुण्यात्मा महानुभाव, जीवन आपको और हमको आज प्राप्त है। जीवन को प्राप्त करना उतना सार्थक नहीं है जितनी सार्थकता जीवन से हमें क्या प्राप्त करना है ये जानने और प्राप्त करने में है। जीवन तो सबको मिलता है, देव नारकी पशु पक्षी मनुष्य सब जीते हैं, किंतु इस जीवन से हमें प्राप्त क्या करना है? यदि पूरा जीवन हमने निकाल दिया, इसे ही नहीं जान पाए कि हमें इस जीवन से प्राप्त क्या करना है, तब जीवन की सार्थकता कहाँ रही? दूध पी करके क्षुधा मिटाई जा सकती है, फल खा करके क्षुधा मिटाई जा सकती है, जल पी करके पिपासा को शांत किया जा सकता है, औषधि पास में प्राप्त करके उससे रोग मिटाया जा सकता है। जिसे इस बात का भान नहीं है, क्या फ़र्क पड़ता है रोगी के पास औषधि का ढेर लगा हो, क्या फ़र्क पड़ता है प्यासे के पास पानी बहुत सारा रखा हो, क्या फ़र्क पड़ता है भूखे के पास भोजन बहुत रखा हो, सुस्वादु मृदु भोजन रखा है, यदि ग्रहण नहीं कर पा रहा है तो। आपके पास जितने भी साधन हैं उन साधनों का आप सम्यक उपयोग नहीं कर पा रहे, उन साधनों का औचित्य क्या, उनकी क्या सार्थकता है? यदि कोई व्यक्ति अपनी साइकिल, बाइक या स्कूटर से जा रहा है और दूसरा व्यक्ति अपनी स्कूल स्कूटर, साइकिल या बाइक कोई साधन है, उस पर खुद न बैठ करके अपने सिर पर रख कर के ले जा रहा है, कारण ये नहीं है कि साइकिल, स्कूटर, बाइक के पास क्या है। बात ये है कि दोनों ने एक ही कंपनी से एक ही समय उठाए, एक उस पर बैठ करके जा रहा है, एक उसको बिठा करके ले जा रहा है। जीवन हमने और आपने दोनों ने शायद साथ साथ प्राप्त किया। लगभग पुण्य कुछ कमाबेशी करके लगभग दोनों का बराबर रहा। जैसा जन्म आपने लिया, हमने भी लिया, या और सज्जनों ने भी लिया, संत पुरुषों ने लिया। अब ये सोचें कि आप उस जीवन में से सुख शांति क्यों नहीं खोज पा रहे? आप अपने जीवन में दुख ही दुख दुख ही दुख दुख ही दुख क्यों भोगते चले जा रहे हैं? जीवन तो बराबर है। एक व्यक्ति को उसी जीवन में से सुख और शांति की अनुभूति हो रही है, दूसरे व्यक्ति को उसी जीवन में से दुख और शांति मिल रही है। जीवन कोई अलग अलग है क्या? जैसे आपका जन्म हुआ, वैसे सज्जन पुरुषों का भी जन्म हुआ, धर्मात्मा, संत महात्मा का जन्म हुआ। जैसे आप बड़े हुए, वैसे वो भी बड़े हुए। जैसे आप जी रही हैं, वैसे वो भी जी रही हैं। हो सकता है जैसे दाल रोटी सब्जी आप खाते हैं, वैसे वो भी खा रहे हैं। किंतु कारण ऐसा क्या है कि आपको अपना जीवन बोझ स्वरूप लग रहा है, आपको अपना जीवन भार स्वरूप लग रहा है और दूसरे प्रत्येक व्यक्ति को अपना जीवन सार स्वरूप लग रहा है। मानवता के लिए आधार स्वरूप माना जा रहा है, उसके लिए वो जीवन बोध स्वरूप लग रहा है। एक व्यक्ति एक जीवन से करोड़ों का भला कर देता है, दूसरा व्यक्ति उसी जीवन से हजारों, सैकड़ों, लाखों, करोड़ों जीवों का नाश भी करता है, बुरा भी करता है। तो ऐसी क्या चीज़ है? बात यह है कि एक व्यक्ति उसका सदुपयोग करना जानता है, दूसरा सदुपयोग करना नहीं जानता। तो जीवन प्राप्त करना उतना पर्याप्त नहीं है जितना ये जानना जानना जरूरी है कि जीवन से हमें क्या प्राप्त करना है। दूध में से हमें क्या प्राप्त करना ये पहले जान लो। दूध प्राप्त करके यदि घी प्राप्त नहीं किया, दूध को ग्रहण नहीं किया और उस दूध से लेकर के अपने चरण प्रक्षालन करना शुरू कर दिया, दूध लेकर के नहाना शुरू कर दिया, दूध से होली खेलना शुरू कर दिया, तो वह सार्थकता तो नहीं। घृत से पकवान बनाए जा सकते थे, पकवान न बना करके घृत में जहर मिला करके दूसरे जीवों को मारा जा रहा है, तो वह घृत की सार्थकता तो नहीं। अमृत पाकर के कोई व्यक्ति कीचड़ धोए, कीचड़ में अमृत को डाल दे, सार्थकता तो नहीं। तुम्हारे पास यदि एक कटोरी भी घी है, तुम्हारी एक कटोरी घी को तुम्हारे सामने देखते देखते कोई व्यक्ति उस एक कटोरी घी को गंदगी में डाले, कीचड़ में डाले, विष्ठा में डाले, तो तुम्हें दुख होगा, मेरा एक कटोरी घी खराब कर दिया। चाहे मैं नहीं खाता, किसी के पेट में चला जाता, पशु पक्षी खा लेता, कोई इंसान खाता, चाहे कोई भी तुम्हारी चीज़ है, चाहे वह चीज़ महँगी हो या सस्ती हो, उसका दुरुपयोग होता है तब तुम्हारा दिल दुखता है।
अब हम आपसे पूछना चाहते हैं, जब छोटी सी चीज़ का तुम पाँच रुपए का मटका लाए, किसी ने फोड़ दिया तुम्हारे सामने देखते देखते तुम्हें दुख हुआ। एक रुपए की चीज़ भी तुमने कोई एक रुपए का कोई कागज़ खरीदा, उस कागज़ को तुम्हारे सामने कोई फाड़ दिया, उपयोग के लायक नहीं रहा, तुम्हें दुख होता है। और यदि हज़ार रुपए की वस्तु भी तुम्हारी आंखों के सामने देखते देखते किसी गरीबी के काम आ गई, किसी ज़रूरतमंद के काम आ गई, तुम्हें अंतर में सुख मिलता है, आनंद आता है, शांति मिलती है। क्या उसका दुरुपयोग नहीं हुआ? ऐसे ही हम अपने जीवन को कैसे सम्यक बनाएं, जीवन में से कैसे निकालें। जैसे दूध में से घी निकालना है, ऐसे हमें अपने जीवन में से सुख और शांति को निकालना है, है इसीलिए निकालना है। नहीं होता तो हम आपसे नहीं कहते। तिलहन में से तेल निकलता है, दूध में से घी निकलता है, फलों में से उसका रस निकलता है, ये निकलता है। तो ऐसे ही हम अपने आत्मा में से परमात्मा को तो बाद में निकालें, पहले एक सज्जनता तो निकाल लें। हम अपनी आत्मा में अनंत और सिद्ध तो बाद में खोजें, पहले अपनी आत्मा में हम एक अच्छे श्रावक तो बन जाएं, एक अच्छे भले आदमी तो बन जाएं, मानवीय गुण तो खोज लें। हमें मानवीय गुण भी अपनी आत्मा में दिखाई नहीं दे रही, हम क्या भावना आ रही है? केवल वचनों से कहने से काम थोड़ी चलेगा। जीवन को महान बनाना है तो दो बातें ध्यान रखो। आज हम आपसे दो बातों की चर्चा करते हैं। जीवन में कभी ईर्ष्यालु मत बनो और शंकालु मत बनो। जो व्यक्ति ईर्ष्यालु होता है वह व्यक्ति कभी अपने चित्त को पवित्र नहीं कर पाता। जो ईर्ष्यालु होता है उस पर भगवान की कभी दया नहीं होती। ईर्ष्यालु व्यक्ति की दया केवल दिखावा होता है, न उसे किसी की दया मिलती है, न वह किसी पर सम्यक दया कर पाता है। और दूसरी बात आपसे कही, शंकालु, यदि शंकालु रहोगे तो सत्य की सत्ता को जीवन में कभी प्राप्त न कर पाओगे। और जिसके पास यदि दयालुता नहीं है और सत्यता नहीं है, उसके पास तीन लोक का वैभव भी हो तो बेकार है। तीन लोक का समग्र वैभव मिल जाए तब भी बेकार है। वह उसी तरह से है जैसे शून्यों का ढेर लगा दिया हो, अंक एक भी नहीं है। उसी तरह से बिना धरातल पे कोई आकाश में बादलों के द्वारा बने हुए महल, बने हुए नगर केवल देखने में सुंदर लगते हैं, उनमें कोई निवास नहीं कर पाता। ऐसे ही चित्त में दया नहीं है, चित्त में सत्य के प्रति बहुमान नहीं है, सत्य के प्रति श्रद्धा नहीं है। मन कहता है बेईमानी कर ले, तेरा काम सिद्ध हो जाएगा, झूठ बोल दे, चोरी कर, ठग। मन ये पापी मन ये बार बार ऐसा कहता है कि तो आत्मा कहती नहीं, कदापि नहीं। आत्मा भी कहती है, परंतु आत्मा की आवाज को सुनने वाले कितने लोग हैं। ईर्ष्या बढ़ती है कि ये मुझसे आगे क्यों चला गया, मेरा बेटा यदि परीक्षा में पास होता है तो एक गृहस्थ कहता है कि बहुत मेहनत की महाराज जी, बेटे ने बहुत मेहनत की है तब पास हो आया। और दूसरे का बेटा पास होता है तो कहता है महाराज जी कहीं रिश्वत दे दी होगी, ओ दोनों वर्ष पास हो गया होगा, उसने कुछ नहीं की। अपना तो दिखाई देता है कि मैंने ऐसा किया, खुद की उपलब्धि भी कहता है मैंने मेहनत की ऐसा किया है। दूसरे की उपलब्धि देखता है तो अरे अरे बेईमान होगा, चोरी की होगी, धोखा दिया होगा। एक ही तराजू रखो, एक ही प्रकार के वाट रखो, लेने के भी और देने के भी। जिसके पास लेने देने के वाट एक प्रकार के होते हैं वो ईमानदार होता है, जिसके लेने देने के वाटों में अंतर होता है वो बेईमान होता है। चाहे लीटर है, चाहे मीटर है, चाहे वाट है, चाहे गज है, कुछ भी है, एक ही रखो, मापक एक भी हो, एक ही हो, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। जो दसवीं सीढ़ी पर खड़ा है उसने भी उतना ही श्रम किया है जितना तुमने दसवीं सीढ़ी को प्राप्त करने में किया है। बल उतना ही लगा है, एक वस्तु ने यहाँ से वहाँ तक गति की है तो जितना बल लगना चाहिए उतना बल ही लगा है। तुमने भी यदि सीढ़ी दसवीं या सौवीं प्राप्त की है और सामने वाले ने भी प्राप्त की है तो उसके मूल्यांकन को कम मत करो, अपने बराबर जानो, सत्यता के धरातल पर पहुंच जाओगे। और जब मन कहता है नहीं मुझे ऐसा मिलना चाहिए उसे नहीं मिलना चाहिए, तो तुम कौन होते हो निर्णायक? तुम्हें जो मिला है तुम्हारी अपने भाग्य से मिला, अपने पुरुषार्थ का मिला, अपने श्रम से मिला है, और सामने के वाले को मिला उसे भी उतना ही मिला है। हम दूसरों दूसरों से ईर्ष्या करके कभी अपने भाग्य का सितारा चमका नहीं सकते। दूसरों से ईर्ष्या करके कभी भी कोई व्यक्ति ऊंचाई पर छू नहीं सकता। दूसरों को गिरा करके आगे दौड़ने वाला व्यक्ति आज नहीं तो कल गिरेगा, ऐसा गिरेगा कि नीचे से उठने में भी उसे बड़े मुश्किल पड़ जाएगी। इसलिए बढ़ो, आगे बढ़ो, कौन मना करता है आगे मत बढ़ो, कारण दूसरे बढ़ते हुए को देख करके ईर्ष्या का भाव मत लाओ, किसी से ईर्ष्या मत करो। माना जाता है कि ईर्ष्या ये महिलाओं में ज़्यादा पाई जाती है, किंतु ऐसा नियामक नहीं है। महिलाओं के अलावा पुरुषों में नहीं पाई जाती, पाई जा सकती है। किसी में भी ईर्ष्या हो सकती है। दो विद्यार्थियों की ईर्ष्या हो गई तो समझ लेना विद्यार्थी के जीवन में ईर्ष्या आते ही उसका आगे का रास्ता अवरुद्ध हो गया। वह अपने श्रम को बढ़ाएगा नहीं, दूसरे को गिराने की कोशिश करेगा, गिराएगा तब आगे बढ़ेगा। दूसरे की लंबी लकीर को मिटा करके अपनी लकीर को बड़ी करना चाहते हो, समझ लेना तुम्हारी लकीर जीवन में कभी बड़ी हो नहीं पाएगी। तुम दूसरों को मिटाने जाओगे तब तक तुम्हारी कोई और दूसरा मिटा देगा। और तुमसे भी छोटी लकीर वाले व्यक्ति भी तो हैं। जब तुम दूसरे की मिटा सकते हो तुम्हारी मिटाने वाले भी हैं। इसलिए किसी की लकीर को मिटा करके अपनी लकीर को बड़ा मत करो। उसकी लकीर जैसी है भावना वो उसकी लकीर और बड़ी हो, फिर आप कोशिश करो कि मैं इसे और बड़ी लकीर करने का सम्यक पुरुषार्थ करूंगा।
उसे उसके भाग्य का मिले, उसे उसे उसके परिश्रम का मिले, मुझे मेरा मिले। मैं नहीं चाहता कि मुझे किसी का ये किंचित भी, एक प्रतिशत भी मुझे कभी मिल जाए। और मैं ये भी नहीं चाहता कि मुझे जो मिला है वह मुझे कम मिला है, ये मैं शिकायत करना भी नहीं चाहता। बस जो मिला मुझे पर्याप्त से ज़्यादा मिला, जितना मुझे चाहिए उतना ही मिला। इस प्रकार की सोच रखो तो आनंद आएगा। ये सोचोगे मुझे ये भी मिलना चाहिए, ये भी मिलना चाहिए, ये भी मिलना चाहिए, ऐसी सोचोगे तो जीवन भर दुख में व्यतीत हो जाएगा। और यदि ये सोचोगे कि वाह मेरे पास तो बहुत उपलब्धि हो गई, ये भी सोचोगे तो अहंकार आ जाएगा। तो अहंकार आते ही फिर रास्ता पतन का प्रारंभ हो जाता है। इसलिए जीवन के उत्थान में दो जबरदस्त बैरियर हैं, अवरोधक हैं। पहला बैरियर है हमारे चित्त में विद्यमान ईर्ष्या, दूसरा बैरियर है चाहे हर किसी के प्रति शंका का भाव। तो ये पहले तो ईर्ष्या को निकालें, चाहे कोई भी है, कोई भी नॉन अननोन कोई भी हो, मित्र शत्रु कोई भी हो, किसी के प्रति ईर्ष्या का भाव रखो ही मत। यदि अपने चित्त को पवित्र करना चाहते हो और प्रभु परमात्मा की दया चाहते हो, अपने लोगों का सहयोग चाहते हो, विरोधियों को भी अपना बनाना चाहते हो, तो कभी भी स्वप्न में भी किसी की बढ़ती को देख करके ईर्ष्या मत करो। देख दूसरों की बढ़ती को कभी न ईर्ष्या भाव धरो। आप नित्य मेरी भावना पंक्तियां पढ़ते होंगे। दूसरों की बढ़ती को देख ईर्ष्या का भाव नहीं, खुशी का भाव प्रकट करो तो तुम्हारी वृद्धि अपने आप होगी। दूसरों की बढ़ती को देख ईर्ष्या करोगे तो तुम्हारी उपलब्धि तुम्हें सुख नहीं देगी, दुख ही देगी। और यदि दूसरों की बढ़ती को देख करके संतुष्ट होगे, आनंद का भाव रखोगे, तो तुम्हारी अल्प उपलब्धि भी तुम्हें बहु उपलब्धि जैसा सुख और आनंद दे सकती है। तो ईर्ष्या ये ऐसा दोष है, दिखता नहीं होता है, चित्त में होता है, दिखता नहीं है। क्रोध आता है, दिखाई देता है, क्रोध आ रहा उसको भाई। यदि कोई व्यक्ति चोरी कर रहा है तो दिखाई देता है, झूठ बोलता है तो सुनने में आता है, किंतु ईर्ष्या अंदर ही अंदर जलाती है। और जो दिखाई नहीं देता, अंदर है, दिख नहीं रहा, वो ज़्यादा खतरनाक होता है। आग लगी हो तो व्यक्ति बच सकता है, दिख रही है आग की लपटें दिख रही हैं, और आग की लपटें नहीं दिख रही हों और आसपास के जो पदार्थ ढके हैं, कपास का ढेर लगा है, आग लगी है उनके अंदर, तो कहाँ भाग करके जाओगे? तो ज़्यादा भयंकर होती है। हम भी बाहर की आग से अपने शरीर को भले ही बचा लें, किंतु अंतरंग में, चित्त में विद्यमान ईर्ष्या की अग्नि से अपने चित्त को बचा पाना बड़ा मुश्किल होता है। और चित्त में विद्यमान ईर्ष्या की अग्नि वह तिल्ली की तरह से है जो स्वयं जल करके खाक हो जाती है। दीपक को जला पाए या न जला पाए, किसी जंगल को जला पाए या न जला पाए, स्वयं तो उसे जलना ही पड़ता है। ईर्ष्या जिसके चित्त में पैदा होती है उस चित्त को तो जलाती ही जलाती है। जिस स्थान पर कोई ऐसे पदार्थों का निर्माण किया जाता है जिन पदार्थों से बदबू आती है, वे बदबू वाले पदार्थ तुम किसी के दूसरे के मकान में फेंकने जा रही हो, उसमें बदबू पहुँचे या न पहुँचे, किंतु जहाँ तैयार हो रहा है, जहाँ विद्यमान है, वहाँ तो बदबू रहेगी ही रहेगी। तो चित्त में जो ईर्ष्या विद्यमान है, वह ईर्ष्या अपना काम करेगी। ईर्ष्या से सुख और शांति नहीं मिलती, जैसे कांटे की चुभन से फूल की सुगंध नहीं मिलती है, ऐसे ईर्ष्या से सुख शांति नहीं आती। जिस चित्त में भी ईर्ष्या हो, चाहे तुम्हारे चित्त में, चाहे हमारे चित्त में, चाहे शत्रु के चित्त में, चाहे मित्र के चित्त में, चाहे अपनों के या पराये के चित्त में, कहीं भी ईर्ष्या हो, ईर्ष्या की अग्नि तो जलाएगी ही जलाएगी, क्योंकि उसके पास वही देने के लिए है। जिसके पास जो होता वही तो देता है। ददाति यत्त यशास्ति सुप्रसिद्धम इदम वचन है। ये वचन प्रसिद्ध है। आचार्य पूज्यपाद स्वामी ने शब्द इसमें लिखा कि अज्ञानोपास्त्र ज्ञानम ज्ञानम ज्ञानी समाश्रय ददाति यत्त यशास्ति सुप्रसिद्धम इदम वचन है। ज्ञानी दूसरे को ज्ञान देता, अज्ञानी अज्ञान देता है। जिसके पास जो होता है सो देता है। गाय अपना दूध देती है, वह दूध पत्थर तो नहीं देता, वृक्ष तो नहीं देता, फूल देता है। तो जिसके पास जो होता है सो देता है। पुष्प में गंध है तो पुष्प गंध देता है, वह कांटे में चुभने का गुण है तो वो देता है, प्याज में बदबू है तो बदबू बदबू देती है, यदि किसी फल में मिठास है तो मिठास देता है। ऐसे ही ईर्ष्या का जो स्वभाव है, ईर्ष्या का जो गुण धर्म है, वही गुण धर्म चेतना को प्राप्त होगा। तो ईर्ष्या का गुण धर्म है जलाना। ईर्ष्या जलाती है किंतु धुआँ बाहर नहीं आता। यदि अग्नि बाहर की जलाती है तो धुआँ दिखाई देता है। कोई सहानुभूति प्रकट करता हुआ उस बाहर की अग्नि को बुझाने के लिए आ भी सकता है, किंतु तुम्हारे चित्त में धधकती हुई उस ईर्ष्या की अग्नि को बुझाने कौन आए? तो अपने चित्त को पवित्र करने के लिए पहला तो हम आपसे संकेत ये करते हैं, ईर्ष्या से बचो। दूसरा संकेत ये है शंका। न जाने क्या मानसिकता बनती जा रही है आज के मनुष्यों की। कोई भी समाचार सुनते हैं सबसे पहले नकारात्मक बात विचार दिमाग में पहले आती है, सकारात्मक बात बाद में आएगी। सबसे पहले वो आता है। किसी भी बात को कहीं शंका पहले पैदा होती है तो शंका निस्संदेह सत्य की हत्या करने वाला होता है। शंका यदि निकल जाए, शंका का जहर निकल जाए तो सत्य पुनर्जीवित हो जाए। शंका का चूहा किसी वृक्ष में लग जाए जड़ों में तो वृक्ष को खोखला कर देगा, धराशायी कर देगा। तो शंका के साथ जीने वाले व्यक्ति को सत्य के दर्शन नहीं होते, जैसे अंधकार के साथ रहने वाले व्यक्ति को रात्रि की अंधकार में रहने वाले व्यक्ति को सूर्य के दर्शन नहीं होते। रात्रि का अंधकार चाहता है तो सूर्य न मिलेगा, और सूर्य के साथ, सूर्य के प्रकाश के साथ रहने वाले को रात्रि का अंधकार दृष्टिगोचर नहीं होता। तो शंका और सत्य एक दूसरे के विरोधी हैं, इसलिए शंकाओं को छोड़कर अपने चित्त में ही सत्य को पैदा करो। अपने चित्त में पैदा हुआ सत्य ही तुम्हें मुक्ति दे सकता है, तुम्हारे चित्त में पैदा हुआ सत्य ही तुम्हें परमात्मा बना सकता है, तुम्हारे चित्त में विद्यमान सत्य ही तुम्हें सज्जन बना सकता है, तुम्हारे चित्त में पैदा हुआ सत्य एक सामान्य व्यक्ति से विशेषता बना सकता है। उपस्थित पुण्यात्मा महानुभाव, तो ये दो बातें आप ध्यान रखेंगे, ऐसा हम आपको संकेत करते हैं, क्योंकि ये दोनों यदि दोष जीवन में से निकल जाएं तब निस्संदेह हमारा जीवन पवित्र, सत्यनिष्ठ और लक्ष्य तक पहुंचने के योग्य बनेगा। आप सब उस लक्ष्य तक पहुंचें जो आपका सम्यक लक्ष्य है। हम आपके प्रति ऐसी भावना रखते हैं और इन्हीं भावनाओं के साथ अपनी शब्द श्रृंखला को यहाँ पर विराम देते हैं। जय बोलिए श्री शांतिनाथ भगवान की।